So hello guys, welcome to government prepdesk. IOCL की तरफ से एक बहुत ही अमेजिंग रिक्रूटमेंट निकल के आ रही है। सबसे पहले तो ये आपकी जो अपडेट होने वाली है ऑल ओवर इंडिया की होने वाली है। कोई भी कैंडिडेट्स कहीं से भी बिलोंग करता है वो यहाँ पे इसको अप्लाई कर सकता है। प्लस यहाँ पे जिन्होंने बीए कंप्लीट कर रखी है, बीकॉम कंप्लीट कर रखी है, बीबीए, बीएससी कुछ भी कंप्लीट कर रखा है, प्लस यहाँ पे diploma, ग्रेजुएट engineering complete कर रखी है, वो यहाँ पे इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे आपका जो अमाउंट देखने को मिलेगा वो भी बहुत अच्छा देखने को मिलेगा। एंड यहाँ पे आपको जो वर्क एक्सपीरियंस मिलेगा वो भी बहुत ज़्यादा अच्छा होगा as compare to other companies से, because यहाँ पे आपकी एक पीएसयू महारत्न सरकारी कंपनी है। अब यहाँ पे आपका कैसे सिलेक्शन होगा, क्या यहाँ पे आपकी पोस्ट होने वाली है, सब चीज़ों को थोड़ा डिटेल में डिस्कस करते हैं। तो आप कर दीजिए यहाँ पे इस वीडियो को लाइक और इसी के साथ आज की इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। डायरेक्ट चलते हैं यहाँ पे इसके notification के ऊपर। तो जैसा आप यहाँ पे देख सकते हैं इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन लिमिटेड की तरफ से यहाँ पे जॉब notification निकल के आ रहा है, जिसमें सबसे पहले बात करें in total number of vacancies आप देखोगे लास्ट में तो 400 नंबर ऑफ वैकेंसीज निकली गई हैं, जो कि यहाँ पे एक बहुत ही अच्छा नंबर है। प्लस यहाँ पे आप देख सकते हैं ये यहाँ पे स्टार्टिंग में लिखा हुआ है, ये आपके यहाँ पे ट्रेड टेक्नीशियन ग्रेजुएट अप्रेंटाइज है। सो that means यहाँ पे आपका वन ईयर का यहाँ पे ट्रेनिंग पीरियड रहने वाला है। और वहाँ पे जिसने उन्हें अपनी diploma ITI complete कर रखी है in fitter, electronics, electronic mechanic, instrument mechanic, fitter, electrician, जिन लोगों ने यहाँ पे अपनी ITI डिपार्टमेंट्स में कंप्लीट कर रखी है प्लस Diploma Complete कर रखा है, वो यहाँ पे इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा आगे कंटिन्यू करते हैं। एंड सेम यहाँ पे जिन्होंने अपनी engineering कंप्लीट कर रखी है in mechanical, electrical, instrumentation, civil, electronics, electronics and communication, वो सभी यहाँ पे इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा लास्ट आप देख सकते हैं ग्रेजुएट अप्रेंटाइज भी यहाँ पे निकाली गई है, which means यहाँ पे बी ए, बी कॉम ये सब वाले भी जो बेसिकली यहाँ पे नॉन engineering वाले कैंडिडेट्स हो, तो सभी के लिए यहाँ पे सबसे पहले वैकेंसीज और अपॉर्चुनिटी अवेलेबल है। एंड आगे आप कंटिन्यू करते हैं तो आप यहाँ पे देख सकते हैं स्टाइपेंड का यहाँ पे इन्होंने एक ऑप्शन दिया हुआ है। तो स्टाइपेंड मैं आपको बताया तो इन्होंने यहाँ पे डिस्कस नहीं किया हुआ है, बट IOCL में जो मैंने लास्ट वीडियो बनाई थी उसमें जो स्टाइपेंड था वो 25,000 पर मंथ था सभी कैंडिडेट्स के लिए। सो यहाँ पे इन्होंने मेंशन नहीं किया, बट अगर आप यहाँ पे अप्रॉक्स एक अमाउंट लेके भी चलो तो मिनिमम यहाँ पे आपको 20,000 स्टाइपेंड यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, जो कि एक बहुत ही अच्छा अमाउंट है अगर आप यहाँ पे एज अ फ्रेशर कहीं पे आप ज्वाइन हो रहे हो तो। अब नेक्स्ट आगे कंटिन्यू करते हैं। इसके अलावा बात करते हैं यहाँ पे इसकी सिलेक्शन प्रोसेस की कि इसमें सिलेक्शन आपका कैसे होगा। सो देखिए इसमें सिलेक्शन जो आपका होने वाला है यहाँ पे एक ऑनलाइन टेस्ट के थ्रू होने वाला है। इसके अलावा यहाँ पे आपको कोई इंटरव्यू नहीं होने वाला, जस्ट उसी के टेस्ट के बेसिस पे यहाँ पे आपको शॉर्टलिस्ट किया जाएगा। Then यहाँ पे आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। अब यहाँ पे आपका ऑनलाइन टेस्ट जो होगा उसमें चीज़ें आपसे क्या क्या पूछी जाएंगी उनको हम डिस्कस करें तो यहाँ पे आपको जो ट्रेड अप्रेंटाइज जो होने वाला है ITI, Diploma और ग्रेजुएट कैंडिडेट वालों के लिए, उनके लिए यहाँ पे रहेगा टेक्निकल आपका इक्विपमेंट रहेगा, मतलब यहाँ पे आपका जो ट्रेड्स थे उसके डिसिप्लिन से आपको कितनी नॉलेज है वो आपसे पूछी जाएंगी। Then यहाँ पे आपका जेनरिक एप्टीट्यूड और यहाँ पे आपका इंक्लूडिंग क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड ये आपसे पूछा जाएगा। Then third subject यहाँ पे आपका रहेगा रीजनिंग एबिलिटीज़। फोर्थ सब्जेक्ट रहेगा आपका यहाँ पे इंग्लिश, बेसिक इंग्लिश, यहाँ पे मतलब लैंग्वेज स्किल्स आपके पास है या नहीं है। सो ये चार सब्जेक्ट होने वाले जिसमें से आपसे यहाँ पे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे और उसी एग्जाम के बेसिस पे यहाँ पे आपकी नॉलेज को चेक किया जाएगा। नेक्स्ट अब बात करते हैं यहाँ पे आ रहे हैं जो B A, B com, B S C वाले कैंडिडेट्स हैं उनके लिए यहाँ पे जो आपका फर्स्ट सब्जेक्ट होने वाला है वो जेनरिक एप्टीट्यूड होने वाला है, प्लस यहाँ पे क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड यहाँ पे आपका रहेगा।
दूसरा सब्जेक्ट आपका होने वाला है रीजनिंग एबिलिटी और यहाँ पर तीसरा सब्जेक्ट आपका रहने वाला है बेसिक इंग्लिश। जो नॉन इंजीनियरिंग वाले कैंडिडेट्स उनके लिए यहाँ पे ये सब्जेक्ट रहेंगे। प्लस यहाँ पे उनसे जो अदर क्वेश्चन होते हैं कि आसपास मार्केट में क्या चल रहा है, इस तरीके के भी थोड़े बहुत क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो यहाँ पे आपको हर चीज़ की थोड़ी थोड़ी नॉलेज होनी चाहिए। सो ये यहाँ पे आपके सब्जेक्ट्स रहने वाले हैं। देन इसके बाद आप देख सकते हैं साफ साफ इन्होंने मेंशन किया हुआ है कि मिनिमम यहाँ पे आपको 40% मार्क्स चाहिए इस एग्जाम को क्लियर करने के लिए एंड 5% का रिलैक्सेशन मिल जाएगा यहाँ पे S C S T category वाले कैंडिडेट्स को, विच मीन्स यहाँ पे 35% उनको चाहिए इस एग्जाम को क्लियर करने के लिए। सो ये यहाँ पे इनके मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स है, बट यहाँ पे आपको क्या करना है, मैक्सिमम स्कोर करना है जिससे आपका मेरिट में नाम आने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाए। अब यहाँ पे आप जो एक लिंक देख सकते हो, इसके नीचे लिखा हुआ है फिफ्थ पॉइंट में, जैसे आप उस लिंक पे क्लिक करोगे आप इनके ऑफिशियल वेबसाइट पे रीडायरेक्ट हो जाओगे, वहाँ से आगे इसके फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। एंड बाकी की चीज़ों की बात करें जैसे लाइक इंपॉर्टेंट डेट के बारे में, सो इस फॉर्म की जो लास्ट डेट होने वाली है उन्नीस अगस्त होने वाली है। सो मेक श्योर आप उससे पहले इसके फॉर्म को टाइम से अप्लाई कर, बिकॉज अगर आप यहाँ पे लास्ट डेट तक के लिए रुकोगे तो वेबसाइट जो होती है वो बहुत ज़्यादा बिजी हो जाती है और फॉर्म अप्लाई करने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। ये कुछ ऐसी प्रॉब्लम जो मैंने पर्सनली एक्सपीरियंस करी है, दैट्स वाई मैं आपको ये सारी चीज़ें बता पाता हूँ। एंड अब यहाँ पे अदर इन्फॉर्मेशन की बात करें तो अब आता है यहाँ पे how to apply. So how to apply के प्रोसेस को आप देख सकते हैं जी सेक्शन में यहाँ पे दिया हुआ है सिक्स पेज पे कि सारी चीज़ें यहाँ पे इन्होंने वन बाय वन यहाँ पे मेंशन की हुई हैं कि किस तरीके से आप इनका फॉर्म अप्लाई करोगे, क्या क्या चीज़ें यहाँ पे आपको अपलोड करनी है, क्या क्या सर्टिफिकेट अपलोड करने हैं। तो सारी चीज़ें इन्होंने ऑलमोस्ट अपने सारे यहाँ पे एक्सप्लेन किया हुआ है। बट फिर भी अगर यहाँ पे इसमें आपको कोई डाउट कोई क्वेरी आती है तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में आके पूछ सकते हो। एंड गाइस ये था यहाँ पे आज का IOCL का वीडियो। अब अगर आपको ये जॉब अपडेट पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक जरूर करना, इस वीडियो को ज़्यादा शेयर जरूर कर देना अपने सभी दोस्तों के साथ ताकि हर कैंडिडेट तक यहाँ पे ये वीडियो पहुँच पाए। एंड गाइस मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट ऐसी अमेजिंग जॉब अपडेट से, तब तक के लिए गुड बाय एंड टेक केयर।